Hello friends, welcome to E classes. आज मैं आपको बताऊंगा जो हमारा trigonometry का पार्ट रह गया था थोड़ा सा, वो आज मैं आपको कराता हूँ। तो क्वेश्चन नंबर 14 यहाँ पे आप देखेंगे, एक लड़की है जो 1.2 मीटर लंबी है और एक बैलून को देखती है जो कि हॉरिजॉन्टली मूव कर रहा है। हाइट है उसकी 88.2 मीटर ग्राउंड से। एंगल ऑफ एलिवेशन उसका जो आई का है वो 60 से 30 हो जाता है जब वो डिस्टेंस ट्रैवल करता है। तो ये फिगर है इसका, ठीक है। इस फिगर को मैं थोड़ा सा जूम कर देता हूँ आपके लिए, जिससे कि आपको क्लियरली समझ आ जाए। ये फिगर है, ठीक है। अब यहाँ समझेंगे हम क्या है। देखिए यहाँ से इसकी हाइट है 1.2, ठीक है। इसकी जो लड़की की हाइट है वो कितनी है, 1.2 मीटर है। अगर मैं 1.2 घटा दूँ इतना डिस्टेंस तो ये बैलून की हाइट हो जाएगी। तो बैलून आ जाएगा यहाँ से 87, ये 87 हो गया जी, ठीक है जी। अब बैलून मेरे को मिल गया 87 का है। अब आप ये बताइए, इस वाले ट्रायंगल में, इस वाले ट्रायंगल में मैं यहाँ पे अगर लगाऊँ तो टेन थर्टी लगाएंगे, क्योंकि ये और ये डिस्टेंस तो कॉमन है दोनों में, ठीक है। बेस इसके लिए ये है, ठीक, और इसके लिए हाइट जो है वो ये है 87। तो टेन थर्टी लगाएंगे तो वन बाई रूट थ्री होता है, तो ये 1 हो जाएगा और ये आपका बेस जो होगा रूट थ्री हो जाएगा, ठीक है। अब मैं दूसरा कलर ले रहा हूँ, ध्यान से समझेंगे, इस वाले ट्रायंगल के लिए, ठीक है, इस वाले ट्रायंगल के लिए। अब यहाँ पे इसकी हाइट देखो 87 है, तो tan sixty root three upon one हो जाएगा। और तो देखिए ये, तो देखिए अब इसमें जो रूट थ्री है, ठीक है, और यहाँ पे ये 1 है, तो ये कॉन्ट्राडिक्ट हो गया, दोनों को सेम करना है, बैलून की हाइट सेम होनी चाहिए। तो इसे रूट थ्री बनाएंगे तो रूट थ्री से गुना करना पड़ेगा, तो अब ये रूट थ्री हो गया, तो इधर भी करना पड़ेगा, तो ये 3 हो गया। तो टोटल डिस्टेंस मेरा 3 है ग्रीन वाला, 3 में से ये हटा दूँ हिस्सा, तो बैलून का जो बचा हुआ पार्ट है ये गोले में मैंने डाल के दिखाया, तो 3 में से 1 घटा दूँ, 2 के बराबर है। तो आपकी 2 की वैल्यू चाहिए, 2 की वैल्यू आपको चाहिए, आपके पास रूट तीन की वैल्यू है 87, 2 की वैल्यू पूछ रहा है, तो रूट तीन से ये अपॉन में 1 की वैल्यू आ जाएगी 87 अपॉन रूट तीन, और 2 की क्या हो जाएगी, 2 से गुना हो जाएगा, उनतीस तीन सतासी होता है, तो ये आ गया उनतीस दूनी अट्ठावन, तो आंसर आ गया 58 रूट तीन इसका आंसर। आ गई बात समझ में? कोई डाउट हो, कोई क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में टाइप कर सकते हैं, और बाकी वीडियोस जो हैं इसकी playlist में पड़ी है, आप जाके ब्राउज़ कर लें, ठीक है। मैं इसे क्लियर करता हूँ। ये है जो कि टावर की तरफ जा रहा है, टावर पे एक आदमी खड़ा है और वो एक गाड़ी को देख रहा है, एंगल ऑफ डिप्रेशन 30 डिग्री है और गाड़ी उसकी तरफ जा रही है, यूनिफॉर्म स्पीड है। 6 सेकंड बाद वो देखता है तो 60 डिग्री हो जाता है एंगल ऑफ डिप्रेशन। तो अब से ये बोल रहा है कि टावर तक पहुंचने में उसे कितना टाइम लगेगा ये बताओ। तो अब हम क्या करेंगे, एक डायग्राम बना लेते हैं। सबसे पहले डायग्राम में क्या है, ये एक ये कितने एंगल पे देख रहा है, थर्टी डिग्री पे देख रहा है, ठीक है। अब उसके बाद छः सेकंड बाद इसको देखेगा तो इसका जो एंगल हो गया वो साठ डिग्री हो जाएगा। मैं तो कलर दूसरा लेके दिखाता हूँ, ये एंगल इसके बराबर हो जाएगा थर्टी डिग्री, ठीक है, तो थर्टी और ये वाला साठ, ठीक। कह रहा है यहाँ से यहाँ तक लगे हैं उसे छः सेकेंड, छः सेकेंड लगे हैं, ठीक है। कितना टाइम लगा है, छः सेकेंड, ये ध्यान रखना है आपने। यहाँ से यहाँ तक जाने में कितना टाइम लगेगा ये पूछ रहा है, टाइम टी ले लिया। अब आप ध्यान से समझेंगे क्या चीज़ मैं बता रहा हूँ आपको, थोड़ा सा मैं इसे शिफ्ट कर लेता हूँ। आप डिस्टेंस में कैलकुलेट करते हैं हाइट वगैरह सब कुछ, तो मैं इस वाले ट्रायंगल में काम करूँगा। तो मुझे ये बताइए ये और ये का रिलेशन किस में होता है, पी और बी टेन में होता है। तो आप टेन लगाओ तो टेन सिक्सटी कितना होता है, रूट थ्री अपॉन वन, ठीक है। अब थर्टी वाले में कर रहा है तो थर्टी वाले में कर रहे हैं तो थर्टी वाले के लिए क्या होगा, तो यहाँ थर्टी वाले के लिए होगा वन बाय रूट थ्री, ठीक है। तो आप देखिए यहाँ पे ये कॉन्ट्राडिक्ट हो गया, तो मुझे इसे रूट थ्री बनाना है तो रूट थ्री की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी मुझे यहाँ पे भी और यहाँ पे भी, तो ये मिल जाएगा आपका तीन और ये बन जाएगा आपका रूट वन। तो तीन टोटल है, यहाँ से यहाँ तक तीन रेशियो टोटल है, तो तीन में से एक घटा दूंगा तो दो बचेंगे। तो दो हिस्से को चलने के लिए छः सेकेंड लगे, कितने सेकेंड लगे, छः सेकेंड। जब दो हिस्से को चलने के लिए छः सेकेंड लगे तो एक हिस्से को चलने के लिए कितने लगेंगे, डिवाइड में जाएगा तीन सेकेंड, ठीक है। अब एक सेकेंड को चलने के लिए, वो एक हिस्से को चलने के लिए तीन सेकेंड लगे और यहाँ पे टाइम के कितना है, एक हिस्सा चलाना है, तो मतलब यहाँ से यहाँ तक जाने के लिए कितना सेकेंड। तो डायग्राम बना लेते हैं, तो डायग्राम समझेंगे ध्यान से। ये दो बिंदु हैं, यहाँ ये टावर है, ये चार मीटर की दूरी पे है और ये वाला छः मीटर की दूरी पे है, सॉरी नाइन मीटर की दूरी पे, ठीक। अब इन दोनों का वो बना दो, ये और ये, ठीक हो, और ये एंगल, इन दोनों का सम दिया है नाइन्टी, ठीक है। अगर एक अल्फ़ा होगा तो दूसरा नाइन्टी माइनस अल्फ़ा हो जाएगा, ठीक है, या कुछ भी आप ले सकते हो, अल्फ़ा बीटा गामा कुछ भी आप ले लो, ठीक है। अब आपने ध्यान से ये समझना है, आपको ये प्रूफ करनी है जो हाइट है ना इसकी, ये वाली, वो छः होनी चाहिए, ठीक। तो हम कैसे करेंगे, अब आपको पता है बेस और परपेंडिकुलर का रिलेशन दिया है, तो बेस और परपेंडिकुलर का रिलेशन किस में होता है, टेन में होता है। तो आप दोनों में टेन लगाओगे, तो टेन अल्फ़ा आपने लगाया, tan alpha P upon B, यानी पी जो हाइट निकालनी है वो अपॉन चार, फर्स्ट इक्वेशन। सेकेंड इक्वेशन आप निकालोगे तो tan नाइन्टी माइनस अल्फ़ा बराबर पी अपॉन बी, पी कितना है, पी ही है, और बी आपका है नौ, ठीक है, सेकेंड इक्वेशन। अब आप क्या करोगे, टेन नाइन्टी माइनस अल्फ़ा होता है कोट अल्फ़ा, जो कि पी अपॉन नाइन हो गया। सेकेंड इक्वेशन ये आ गई आपकी फाइनली। आप फर्स्ट और सेकेंड इक्वेशन को दोनों को गुना कर दो तो tan into alpha, tan alpha into cot alpha क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा, और इधर वाली चीज़ इधर मल्टीप्लाई हो जाएगी, तो ये तो हो गया वन, ठीक। अब आप क्या करोगे, दोनों की मल्टीप्लाई चार निम छत्तीस इधर गुना हो जाएगी, ठीक है। तो पी स्क्वायर बराबर छत्तीस, पी की वैल्यू कितनी हो जाएगी, अंडर रूट छत्तीस, जो कि हमारा होगा plus minus six, minus six को लेंगे नहीं, नॉट पॉसिबल, तो आपका क्या हो जाएगा, हाइट ऑफ द टावर छः, ठीक है, समझ में आ गया।